So students let's let's start with the limitation of accounting. तो the limitation, what is the meaning of limitation? तो यहाँ पे लिमिटेशन का मतलब होता है कमियाँ। तो accounting के जितने भी एडवांटेजेस होते हैं ना, हर चीज़ की एडवांटेजेस भी होते हैं, अपने अपने फ़ायदे भी होते हैं और अपनी अपनी कमियाँ भी होती हैं। तो हमारे accounting के क्या क्या लिमिटेशंस हैं? Firstly, accounting is not fully exact. तो गाइज जो accounting है ना अपना, वो पूरी तरीके से सही भी नहीं है, पूरी तरीके से एग्जैक्ट नहीं है। Accounting is not fully exact in spite of the fact that most transactions are recorded on the basis of evidence, yet some estimated are also made for ascertaining profit and loss. तो गाइस इसमें होता क्या है कि काफ़ी सारी जो हमारी ट्रांजैक्शन होती है ना, उनको तो हम अपनी एविडेंस के बेसिस पर हम उसको दर्ज कर लेते हैं, लेकिन काफ़ी सारी ऐसी ट्रांजैक्शंस होती हैं जिसको हम अपने प्रॉफिट एंड लॉस को ascertain, ascertain profit and loss को उसकी वजह से हमें उसे पास करनी पड़ती है। जैसे कि हमें पता है कि गाइस अगर हमने कोई एसेट खरीदा है, कोई भी चीज़ खरीदी है, मान लो मशीनरी खरीदी है, ठीक है, तो अभी हमने वो मशीनरी खरीदी है, तो हर एक चीज़ का अपना अपना एक टाइम पीरियड होता है जो कि एक टाइम बाद वो ख़राब होने वाला होता है। तो हम क्या करते हैं, डेप्रिसिएशन लगाना शुरू कर देते हैं मशीनरी पे कि मतलब हर साल हम दस-दस परसेंट का पैसा बचाएँगे और उसे ना हम एक्सपेंसेस में डाल देते हैं एक तरीके से कि भाई ये हमारा खर्चा है। तो वो दस-दस परसेंट एक एक्यूमुलेट करते करते हर साल एक्यूमुलेट हो जाता है। तो होता क्या है गाइस, एक टाइम ऐसा आता है कि जब आपकी मशीनरी ख़राब हो जाती है, तो जब आपकी मशीन ख़राब हो जाएगी ना, तो आपके पास सर्टेन एक टाइप ऑफ सर्टेन मनी बचा रहेगा जिसकी हेल्प से आप एक और मशीन नहीं खरीद सकते हो। ओके, तो for example estimating the useful life of the asset. तो अगर हम पहले एस्टिमेट कर लेते हैं कि इस एसेट की क्या यूजफुल लाइफ होगी, कब तक हम इसे यूज़ कर सकते हैं। And providing for doubtful debts, जैसे कि हमें पता है कि कई ऐसे, जैसे कि अगर हमने किसी को, हाँ कोई हमारे डेटर्स हैं, हमने किसी को पैसे उधार में दे रखे हैं, ठीक है, या फिर कोई हमारा सामान उधार में ले गया है, लेकिन हम डाउटफुल है कि भाई ये लोग पैसा वापस नहीं करेंगे, तो इसीलिए हम एक प्रोविजन बनाते हैं डाउटफुल डेब्ट्स का कि ताकि एक मतलब अपना प्रॉफिट में से एक ऐसा सर्टेन मनी हम अपने साइड में रख के बचा के चलते रहते हैं, ताकि at the end of the year हमें पूरी हम इंसॉल्वेंसी से बचे रहें, लॉस से बचे रहें। तो इसीलिए गाइस हम अपना मतलब accounting में कई कई एंट्रीज ऐसी पास भी करवानी होती है हमें, तो जो, जो हमें आगे फ्यूचर में हेल्प करती है। तो net realisation value of the closing stock, जैसे कि हमारी क्या रियलाइजेबल वैल्यू है क्लोजिंग स्टॉक की, तो इट्स नॉट नेसेसरी कि हमने जैसा सोचा है कि भाई हमारे पास इकतीस हज़ार के स्टॉक्स पड़े हुए हैं तो ये इकतीस के इकतीस में बिकेंगे, हो सकता है बाद में थोड़ा महँगाई बढ़ जाए तो इकतीस हज़ार के स्टॉक्स हो सकता है कि थोड़े महँगे में बिके या फिर थोड़े सस्ते में बिके। तो जो क्लोजिंग स्टॉक की जो हमारी वो है ना वैल्यू, वो बढ़ती और घटती रह सकती है। तो इसीलिए जो accounting है उसे हम पूरी तरीके से फुल्ली हम उसे एग्जैक्ट भी नहीं बोलेंगे। Clear? Now the second one is unrealistic information. तो गाइज इसमें क्या होता है कि कई कई इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है जो अनरियलिस्टिक होती है। Accounting information may not be realistic since accounting statement are prepared. तो accounting इन्फॉर्मेशन तब तक हमारी रियलिस्टिक नहीं मानी जाती जब तक हम अपनी accounting स्टेटमेंट्स ना बना लें। What are the accounting statements? Final account हो गया, अपना बैलेंस शीट हो गया और अपना ट्रेड ट्रायल बैलेंस हो गया, इनको हम accounting स्टेटमेंट्स बोलते हैं, are prepared. The following accounting concept and conventions. For example, under the going concern concept it is taken that business will continue for foreseeable future. तो गाइज एक अपना कॉन्सेप्ट होता है अपना accounting में, हम ये वाले कॉन्सेप्ट को आगे वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। तो इसमें होता है कि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट क्या बताता है? गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट हमें ये बताता है कि अगर हमने किसी पर्सन ने बिजनेस स्टार्ट कर दिया तो ये बिजनेस चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा अनंत काल तक, जब तक चलता रहेगा जब तक कोर्ट इसको बंद ना कर दे। जैसे कि जिस पर्सन ने अगर बिजनेस स्टार्ट किया, अगर वो मर भी गया तो उसके आगे वाली जनरेशन या फिर आगे लोग उसको चलाएंगे उस बिजनेस को, तो बिजनेस जो है वो कंटिन्यू रहता है फॉर अनसीएबल फ्यूचर तक। Accordingly assets are recorded at cost. तो गाइज इसमें क्या होता है कि जो एसेट्स होती हैं वो अपने कॉस्ट वैल्यू पे रिकॉर्ड की जाती है। कॉस्ट का मतलब ये होता है कि जितने में हमने खरीदा है। अब साल दर साल तो किसी भी चीज़ की वैल्यू घटती रहती है ना। अब जैसे ये पेंसिल है, जैसे मैं इसे पाँच रुपये की लाई थी, अब मैंने इसे यूज़ कर लिया तो अब ये इतनी छोटी सी रह गई है पेंसिल, तो अभी इसको इसकी वैल्यू कम हो जानी चाहिए। लेकिन जो ये एसेट है मेरा, ये जो मेरा एसेट है जिसको मैं यूज़ कर, जिसको मैं, जिसकी हेल्प से मैं काम करती हूँ, तो अभी भी मैं इसको कॉस्ट को क्या ही मान के चलूँगी, ये पाँच रुपये की पेंसिल आती है। And depreciation over their useful life. तो गाइज जो भी एसेट्स हैं उनको, एसेट्स को तो हम अपनी कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं कि भाई दस हज़ार का हमने कोई चीज़ खरीदा था तो वो दस हज़ार का ही मैं अब हमेशा उसे वो मानूंगी कि टेन थाउजेंड का था। और जो and depreciation over their useful life, और उसके ऊपर कुछ डेप्रिसिएशन हम लगाते रहते हैं। The assets may not be actually realisable at book value. तो एसेट जो होता है वो उसकी जो बुक वैल्यू होती है, मतलब उस पर नहीं लिखा जाता है, जो उसकी कॉस्ट होती है उस पर जनरली हम उसको मान के चलते हैं। The third one is accounting ignore the qualitative elements. तो गाइज ये ना लोगों की क्वालिटी को एलिमिनेट करता है, इग्नोर करता है। इसको क्वालिटी से कोई मतलब नहीं, इसको सिर्फ क्वांटिटी से मतलब है। ये हम accounting में सिर्फ अपनी मॉनेटरी वैल्यू वाली ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करते हैं। Accounting is confined to monetary matters only, therefore qualitative elements like quanti-, quality and skills of the management and staff, industrial relation and public relations are ignored. तो गाइस इसमें क्या होता है कि तुम्हारे क्या भी स्टाफ्स के साथ क्या क्या रिलेशन है, अपनी, अ, स्किल्स क्या क्या है अपने मैनेजमेंट की, वो सबको इग्नोर करते हैं। ये पब्लिक रिलेशन को इग्नोर करते हैं, सिर्फ पैसे से संबंधित जो भी ट्रांजेक्शन होगी ना वही रिकॉर्ड किया जाता है। Um, the fourth one is accounting ignore the effect of price level changes. तो गाइस क्या होता है कि accounting ना प्राइस लेवल चेंजेस को इग्नोर करता है, कि जो भी हमारे प्राइस में फेरबदल होते हैं उसको वो एज्यूम नहीं करता। Accounting statement are prepared at historical cost. तो इस पेंसिल की कॉस्ट थी पाँच रुपये जब मैं इसे खरीद के लाई थी, तो ये उसी के ऊपर डील करेगा अपना accounting. Money as a measurement unit changes in the value frequently. तो गाइस जो मनी होता है ना वो एक मेजरेबल यूनिट होती है, जैसे अपना सेंटीमीटर एंड मीटर एक मेजरेबल यूनिट होती है, उसी के तरीके से मनी भी एक मेजरेबल यूनिट होती है जो, जो, जो कि वैल्यू अपनी चेंज करता है। ये कभी भी स्टेबल नहीं होता, it doesn't remain stable.
Accounting however presume that the value of money remain stable. तो गाइस क्या करता है कि लेकिन accounting के लिए प्रिज्यूम, accounting ऐसा प्रिज्यूम करके चलता है कि जो हमारा मनी है ना वो स्टेबल वैल्यू है, वो रिमेन है, वो हमेशा सेम रहता है। तो गाइस आपको भी पता होगा कि रुपीज़ और ये रुपीज़ की वैल्यू कैसे घटती बढ़ती रहती है, तो accounting को उससे कोई भी मतलब नहीं है, उसने जितने में वो चीज़ लाई रहती है ना वो उसको उसी में रिकॉर्ड करके रखता है। Unless price level changes are considered accounting information will not show correct financial result. तो अगर गाइज अगर हमने कुछ भी करके अगर प्राइस लेवल चेंजेस को भी accounting में कंसिडर कर दिया तो वो हमें फिर भी करेक्ट फाइनेंशियल रिजल्ट नहीं बना के देगा। तो इसीलिए accounting में जो प्राइस लेवल चेंजेस है ना ये मतलब उसमें थोड़ा सा इसका एक लिमिटेशन पार्ट हो गया है। Now the fifth one is accounting may lead to window dressing. तो गाइज विंडो ड्रेसिंग इस वर्ड को ना बहुत अच्छे से आप ध्यान में रखना कि what is the meaning of window dressing. The term window dressing means manipulation of account. Manipulation का मतलब क्या होता है कि ये इसमें फेरबदल आसानी से किया जा सकता है। अगर किसी को बहुत अच्छे से accounting का नॉलेज होगा ना तो वो अपनी बुक्स को इस तरीके से बना देगा कि हमें लगेगा नहीं भाई कंपनी तो अपनी प्रॉफिट में चल रही है। तो accounting को हम अगर प्रॉपर नॉलेज के साथ ना कोई भी इसको मैनिपुलेट कर सकता है। In a way so as to conceal vital fact. तो ये क्या करेगा बच्चे, तो ये करेगा कि वाइटल फैक्ट जो हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो होते हैं ना उनको कंसील कर देगा, छुपा देगा। And present the financial statement to show better position. और ये क्या करता है कि हमारी स्टेटमेंट को इस तरीके से बना देगा कि वो हमारी वो जो कंपनी है उसकी बेटर पोजीशन शो करेगा। What is actually, जो कि वो नहीं है, जो एक्चुअल पोजीशन है ना उसे उससे कई बेहतर दिखाएगा। तो अगर कोई ऐसा मतलब विंडो ड्रेसिंग accounting में बहुत अच्छे से की जाती है और जो चार्टेड अकाउंटेंट्स हैं और भी जो जितने भी अकाउंटेंट्स हैं तो ये इनका काम यही होता है कि वाइटल फैक्ट्स को छुपा के, अब जैसे कि विजय माल्या और ये सब हैं तो इन्होंने भी accounting के उसमें फेरबदल करके अपनी कंपनी को अच्छा अच्छा लोन दिलाया। कैसे? कंपनी को बहुत प्रॉफिटेबल दिखा के, लेकिन बाद में क्या हुआ कि पूरी कंपनी इंसॉल्वेंट हो गया, लोगों का पैसा बहुत ज़्यादा डूब गया। In this situation income statement that is जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है फेल टू प्रोवाइड। तो ऐसी अगर कोई विंडो ड्रेसिंग करता है accounting में तो अपनी जो इनकम स्टेटमेंट है ना वो ट्रू, हमारी ट्रू इन्फॉर्मेशन नहीं देती है, फेयर व्यू नहीं देता है कि क्या हमारी कंपनी की पोजीशन है, कंपनी प्रॉफिट कमा रही कि नहीं कमा रही। तो वो गलत ही बताता है हमेशा कि मतलब प्रॉफिटेबल है कंपनी या फिर कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन बहुत अच्छी है, जबकि ऐसा नहीं होता। तो ये सारी हमारी लिमिटेशंस थी accounting की। तो गाइस अब हम स्टार्ट करते हैं अपना role of accounting in business. तो अपना accounting का क्या क्या रोल है बिजनेस में। Accounting is the process of identifying. तो गाइस ये वाली स्टेटमेंट में हम तीन बार पढ़ रहे हैं, तो ऐसे आपको पूरा चैप्टर में ये रीड करते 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 आपको पूरा चैप्टर ही याद हो जाएगा। तो आपको थ्योरी में बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप एक बार बस पूरी वीडियो को बिना स्किप करके पूरा देखना, तो आपको देखते देखते पूरा चैप्टर याद हो जाएगा। फिर एक बार रीडिंग लगा लेना, that's it.
Accounting is the process of identifying. तो accounting क्या है, पहले आइडेंटिफाई करता है वो ट्रांजैक्शन को कि कौन कौन मॉनिटरी ट्रांजैक्शन है, फिर उसके बाद उनको मेजर करता है एक सिंगल टर्म में, whether it is a dollar whether it is a rupees, तो जो भी अपना मेजरेबल यूनिट होगा उसमें वो मेजर करेगा, रिकॉर्ड करेगा ट्रांजैक्शन को, उसको क्लासीफाई करेगा अलग अलग, मतलब जो जैसे कि कोई राहुल के अकाउंट की ट्रांजैक्शन उसको राहुल के अकाउंट में डाल दिया, कोई कैश बुक की ट्रांजैक्शन उसे कैश बुक में डाल दिया, तो उनको क्लासीफाई करेगा। उसके बाद वो क्या करेगा, उसे समराइज करेगा, मतलब कि एक समरी तैयार करेगा, जैसे कि अपना ट्रायल बैलेंस बना दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना दिया और अपना बैलेंस शीट बना दिया, एक समर, समरी प्रिपेयर करेगा। After that they analyse and interpret, analyse करते हैं वो पूरी स्टेटमेंट को, इंटरप्रिएट करते हैं। उसके बाद कम्युनिकेट करते हैं फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन यूजर्स को, जो भी हमारे यूजर्स हैं जैसे कि इंटरनल एंड एक्सटर्नल यूजर्स, उनके साथ वो ये सारी इन्फॉर्मेशन को कम्युनिकेट करते हैं। Following points highlight the role of accounting in the business field. तो गाइस इसमें क्या है, तो इसमें फॉलोइंग पॉइंट जो है ये हाईलाइट करते हैं कि क्या रोल है accounting का, क्या रोल है बिजनेस में। तो मेंटेनेंस ऑफ सिस्टमैटिक रिकॉर्ड, तो सबसे पहला काम यही है कि वो एक सिस्टमैटिक रिकॉर्ड प्रिपेयर करके देता है। The primary role of accounting is to maintain systematic record of financial transaction. सबसे पहला रोल ये है कि जो भी तुम्हारी ट्रांजेक्शन है उनको सिस्टम से लगा के दो, in order to ascertain the profit and loss, ताकि वो ठीक ठीक हमें बता सके कि कितना प्रॉफिट और कितना लॉस है। फॉर द accounting पीरियड, एक प्रॉपर पीरियड होता है accounting का, जैसे कि अभी हम 23 में चल रहे हैं, ठीक है, तो अभी आज, अभी आज की जो प्रॉपर मैं आपको डेट बताऊं तो अभी आज है अपना 9 मार्च, ओके। तो 9 मार्च जो है ना, तो मैं इसको कौन से ईयर में कंसिडर करूँगी, 9 मार्च को अपने हम कंसिडर करेंगे first April 2022 to thirty first March 2023। तो गाइस हमारा जो accounting पीरियड होता है वो फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक चलता है और कई कई जगह पे फर्स्ट जैन से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक भी होता है। तो दो टाइप के accounting पीरियड होते हैं। तो जनरली हम लोग first April to thirty first March वाले को प्रेफर करते हैं अकॉर्डिंग टू द, um, मतलब इंडियन, uh, accounting पीरियड। तो हम first April thirty first March को ज़्यादातर जगह पे यही वाला यूज़ होता है। And the financial position of the business on a particular date. तो क्या करता है, सिस्टमेटिक रिकॉर्ड्स अपने को बताता है कि हमारी आज के डेट में, पर्टिकुलर डेट में क्या पोजीशन है बिजनेस की। गाइस आगे वही चीज़ है फिर से, असिस्टेंस टू मैनेजमेंट। तो रोल क्या है अपना accounting का, दूसरा रोल ये है कि मैनेजमेंट को हेल्प करना, मैनेजमेंट को, ताकि मैनेजमेंट अपने प्रॉपर डिसीजन ले पाए इसकी हेल्प से, accounting की हेल्प से। And the third thing is facilitate comparative studies. Comparative studies मतलब वो अपने रिजल्ट्स को कंपेयर कर पाए, पिछले साल के रिजल्ट्स को इस साल के रिजल्ट्स के साथ, कि कंपनी ने कितना प्रॉफिट और कितना लॉस कमाया। फोर्थ थिंग इज एविडेंस. तो ये एविडेंस का काम करता है कोर्ट में। Accounting records are often accepted by the court as the good evidence. The fifth one is, fifth one others, जैसे कि proper accounting records obviates the necessity to remember the business transaction. अगर हमने प्रॉपरली accounting के रिकॉर्ड्स को प्रॉपरली मेंटेन करके रखा है तो वो हमें आगे बताता है कि भाई आगे हमें बिजनेस के रिकॉर्ड्स को रिमेंबर करने की जरूरत नहीं, क्योंकि हमने एक जगह पे ठीक से लिख रखा है। तो जब भी हमें जरूरत होगी हम अपनी बुक्स को ओपन करेंगे और अपनी ट्रांजेक्शन को देख सकते हैं।
The second one is facilitating raising loan. तो सब तो गाइस इसमें क्या होता है कि अगर अब तुम्हारी कंपनी अच्छा प्रॉफिट अर्न कर रही है और तुम्हारे पास प्रॉपर रिकॉर्ड्स है कि हाँ भाई हमारे पास ये एविडेंसेस है कि हमारी कंपनी को कोई भी ऐसा इंसॉल्वेंसी, मतलब ऐसा नहीं कि कंपनी इंसॉल्वेंट हो जाएगी, तो इसीलिए वो क्या करता है कि लोन राइज करने में भी बहुत हेल्प करता है accounting. The third thing is facilitate sale of the business. अगर कोई इंसान अपना बिजनेस को सेल कर, सेल आउट करना चाहता है तो वो एक प्रॉपर प्राइस, अ, देख सकते हैं कि कितने प्रॉपर प्राइस में हमें इस बिजनेस को सेल आउट करना चाहिए, अगर उसके accounting रिकॉर्ड्स को देखने के बाद। And the fourth one is facilitate state settlements of the tax liability. तो guys whatever we have to pay the tax, जो भी हमारी टैक्स लाइबिलिटी होती है तो वो भी हम accounting को मतलब ठीक से एनालाइज करके कितना प्रॉफिट है, कितने प्रॉफिट पर कितना हमें टैक्स भरना है, तो वो भी ये इसमें हेल्प करता है। तो इसलिए गाइज ये सारे हमारे जो रोल है कि accounting बिजनेस में कैसे हमें हेल्प करता है। Now let's come to the next part, accounting process based on the attributes of accounting. What is the meaning of attributes? मैंने सबसे स्टार्टिंग में भी बताया था कि एट्रीब्यूट्स का मतलब होता है कैरेक्टरिस्टिक्स। तो जो भी हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, the steps of accounting process are as follows. तो गाइस इसमें जो कुछ स्टेप्स दे रखे हैं तो इन स्टेप्स को पहले हम रीड करते हैं और उसके बाद में से पूरे फुल्ली आपको और भी ज़्यादा अच्छे से ये समझ में आ जाएगा। आइडेंटिफाइंग फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, ऑब्वियसली हमें बताना है कि कौन सी ट्रांजेक्शन फाइनेंशियल है कौन सी नहीं है। जो फाइनेंशियल नेचर की होंगी उनको accounting में डालो, जो नहीं होंगी उनको बाहर फेंको। And the second one is recording, बाद में रिकॉर्ड करना होता है, क्लासीफाई करना होता है, समराइज करना होता है, एनालाइज करना होता है, इंटरप्रेट करना होता है, कम्युनिकेट करना होता है। तो गाइज ये सब हमने कितनी बार ही पढ़ लिया होगा अभी तक, जितना जब भी जितना भी चैप्टर मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। तो अब हम इसका एक एक्चुअल मीनिंग जानेंगे कि सब होता कैसे। तो गाइज जैसे ही हमने क्या करा कि अपनी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन एंड इवेंट को एनालाइज किया कि हाँ भाई ये सारी जो हमारी ट्रांजैक्शन है वो फाइनेंशियल नेचर की है, तो हमने उन सारी ट्रांजैक्शन को क्या कर दिया, हमने उसको रिकॉर्ड कर दिया। ठीक है, रिकॉर्ड करने के बाद क्या होगा, रिकॉर्ड ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के बाद गाइज हम जाते हैं उसे, तो गाइज रिकॉर्ड करने के बाद हम उसे क्लासीफाई करते हैं, मतलब कि उसे पोस्ट करते हैं अपने लेजर में। तो गाइज रिकॉर्डिंग क्या होता है, रिकॉर्डिंग मतलब हम जर्नल प्रिपेयर करते हैं अपना रिकॉर्डिंग करते टाइम। ठीक है, तो जर्नल होता है जैसे अपना कैश बुक हो गया, परचेज बुक हो गया, सेल्स बुक हो गया, ये सारी ये सारी चीज़ें हमारी जर्नल के एक प्रॉपर जर्नल के अंदर आती हैं, तो जिसमें हम रिकॉर्ड करते हैं ट्रांजेक्शन को। तो जब हमने सारी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड कर दी तो ये सारी ट्रांजेक्शन को ना हम अलग अलग जगह पर पोस्ट करते हैं, मतलब कि जो परचेज बुक अलग प्रिपेयर करना, सेल्स बुक अलग प्रिपेयर करना, परचेज रिटर्न अलग प्रिपेयर करना। तो classifying and posting into the ledger. After that हम इस हर एक का प्रिपेयर करते हैं लेजर। लेजर प्रिपेयर करने के बाद हम प्रिपेयर करते हैं सबसे पहले ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस के बाद प्रिपेयर करते हैं trading and trading and profit and loss account, जो कि हमें बताता है कि कितना प्रॉफिट और कितना लॉस हुआ इस पर्टिकुलर accounting पीरियड पे। एंड लास्ट में अपनी बनती है बैलेंस शीट।
तो बैलेंस शीट हमें फाइनेंशियल पोजीशन अपनी कंपनी की बताती है कि कंपनी के पास कितने एसेट्स हैं और कितनी लाइबिलिटीज़ हैं। कितने एसेट्स मतलब कितनी उसकी प्रॉपर्टी है, ऐसी चीज़ें हैं जो उसको पैसा बना के दे रही है। और लाइबिलिटीज़ का मतलब होता है कि उसको, उसके पास कितनी ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो उसको अभी परफॉर्म करनी है, ठीक है। अब ये सब समराइजिंग, इस ये पूरा पार्ट अपना समराइजिंग के अंडर आ जाता है। And after that analyse and interpret, हम पूरे रिजल्ट को एनालाइज करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं। इंटरप्रेट करने के बाद हम इस पूरी इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेट करते हैं अपने यूजर्स पे। तो गाइज ये पूरा वो फ्लो चार्ट है जो कि आपको मतलब ऐसे ही रीड कर लेना है। ये अभी इतना इंपॉर्टेंट है भी और नहीं भी, ये जस्ट आपको एक रफ आइडिया दे देगा कि हम कैसे कैसे अपने पूरे accounting को परफॉर्म करते हैं। लेकिन ये पूरा चार्ट आपको एग्जाम में बनाने के लिए नहीं आएगा, तो इतना कोई वो टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो गाइज अब आते हैं हम अपने ब्रांचेस ऑफ accounting पे। तो गाइज बेसिकली accounting की तीन ब्रांचेस होती हैं। With the changing items following specialised branches of accounting have emerge to meet the change requirements. तो गाइज ब्रांचेस ऑफ accounting कितनी है? थ्री ब्रांचेस होती है। एक होती है financial accounting, second one is cost accounting and the third one is management accounting. तो गाइज अब इन तीनों accounting को हम और भी ज़्यादा विस्तार से पढ़ेंगे कि ये तीनों accounting कहाँ कहाँ पे यूज़ होती है और किस किस के लिए यूज़ होती है। क्लियर? तो गाइज स्टार्ट करते हैं अपना financial accounting से। Financial accounting is that branch of accounting which record financial transaction and event and summarise interpret them before the before communicating the result to the user. तो गाइस financial accounting एक accounting की ब्रांच होती है जो कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करती है, इसके इवेंट को रिकॉर्ड करती है। इसका काम जनरली यही होता है कि ये बताता है कि कंपनी ने कितना प्रॉफिट और कितना लॉस इनकर्ड किया है पूरे accounting पीरियड पे, और ये कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन बताने के काम आती है। The end product of financial accounting is the profit and loss for the period ended which shows the profit and and loss incurred. तो कितना प्रॉफिट अर्न किया है, कितना लॉस इनकर्ड किया है। And balance sheet as on the last day of the accounting period. और जो लास्ट डे अपना थर्टी फर्स्ट मार्च है, थर्टी फर्स्ट मार्च है या फिर थर्टी फर्स्ट दिसंबर जो है, तो उस डेट पे अपनी क्या फाइनेंशियल पोजीशन है अपनी कंपनी की, तो ये बस वो तक बताने तक सीमित है। In short financial accounting is confirm to the preparation of financial statement. तो गाइज financial accounting क्या करता है, ये सिर्फ स्टेटमेंट बनाने के काम आता है। अपना ट्रायल बैलेंस हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो गया और बैलेंस शीट हो गया for the users for for accounting information, ताकि अपनी accounting इन्फॉर्मेशन को आगे फॉरवर्ड कर सके। Now the next one is cost accounting. What is the meaning of cost accounting? This branch of accounting is concerned with, तो गाइज ये जो ब्रांच है अपने accounting की, ये कंसर्न्ड है with ascertaining cost of product. तो what are the cost of product, जो भी हमने प्रोडक्ट अपना प्रिपेयर करा है तो उसकी कितनी कॉस्ट आई, वो कितने में पड़ा। जैसे कि पेंसिल है तो मैंने इस मेरा काम है कि इस पेंसिल को प्रोडक्ट, ये जनरली ना कॉस्ट accounting जो है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से रिलेट करता है। तो जैसे मैंने पेंसिल ली है अब इस पेंसिल को बनाने के लिए मेरे को कितना ग्रेफाइट, मेरे को एक ग्रेफाइट कितने का पड़ा होगा, मेरे को ये पूरा पेंसिल का जो ये पेंट है वो कितने का पड़ा होगा, और ये पेंसिल का वुड कितने का पड़ा होगा। तो गाइस इन सबको ऐड करने के बाद, इसमें लेबर चार्जेस इंक्लूड करने के बाद, तो हम पता लगाते हैं कि ये पूरी पेंसिल की कॉस्ट हमें कितनी पड़ी है। तो वो सारा अपना कॉस्ट ACCOUNTING देखता है। मतलब कोई भी गुड्स बना रहा है ना, तो वहाँ पे FINANCIAL ACCOUNTING का कोई यूज़ नहीं है, वहाँ पे कॉस्ट ACCOUNTING देखा जाता है जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में होता है। और this branch of accounting in concern with ascertaining the cost of the product. तो ये बताता है हमें कि कितना कॉस्ट प्रोडक्ट है, कितना ऑपरेशंस, प्रोसेस एंड एक्टिविटीज़, ठीक है। तो इसमें क्या क्या ऑपरेशंस लगे, क्या क्या प्रोसेस और एक्टिविटीज़ लगी इस पेंसिल को बनाने में। It is that branch of accounting which deal with the recording cost. तो गाइज ये वो ब्रांच है ACCOUNTING के जो कि कॉस्ट के साथ डील करता है कि इसकी कीमत, इसको मैं बाहर कितने में बेचूँ ताकि मेरे को इतना इतना प्रॉफिट हो जाए। With the objective of ascertaining and reducing and controlling cost. तो गाइज इनका काम है असर्टेन करना कॉस्ट को, मतलब अंदाज़ा लगाना भाई इतने तक का पड़ जाएगा, रिड्यूस करना कॉस्ट को, कॉस्ट को कम करना। और तीसरा चीज़ है कि कंट्रोल करना कि मतलब इसकी कॉस्ट इससे ज़्यादा ऊपर नहीं जानी चाहिए। तो कॉस्ट कटिंग वगैरह जो भी है ना, सारा कॉस्ट ACCOUNTING वाला डिपार्टमेंट देखता है। And the next one is management accounting. इसका ना यहीं से समझ में आ रहा है कि what management, मतलब ये जो है ये मैनेजरल लेवल से रिलेटेड है। Management, management accounting is the most recently developed branch of accounting. ये आजकल में ही मतलब बहुत ज़्यादा डेवलप हुआ है। It is concern with generating accounting information. ये क्या करता है कि ACCOUNTING इन्फॉर्मेशन को जनरेट करता है, जैसे कि related to the funds, cost, product, कि, कितना कॉस्ट रखना चाहिए, कितना, कितना फंड रेस करना चाहिए हमें, कितना लोन और चाहिए बाहर से ताकि हमारी कंपनी जल्दी से इंसॉल्वेंट ना हो, कितना हमें प्रॉफिट कमाना चाहिए, ये सारा मैनेजमेंट ACCOUNTING देखता है। As it enables the management in decision making, ये हेल्प करता है मैनेजमेंट को डिसीजन मेकिंग में। We may say that the management accounting addresses the single that the need of the single group user. तो गाइस ये जो मैनेजमेंट ACCOUNTING है सिर्फ मैनेजरल लेवल तक ही होता है, मैनेजमेंट लेवल तक ही होता है, तो ये उनको ही हेल्प करता है बाकी सब वो करने में। और ये तीनों, ये दोनों भी मैनेजमेंट में कहीं ना कहीं हेल्प करते हैं, लेकिन ये वाली ACCOUNTING इन दोनों पे कोई भी ज़्यादा इतना फ़र्क नहीं डालती है। Now next topic is book keeping, accounting and accountancy. तो गाइज ACCOUNTING और accountancy ना सुनने में बहुत ही ज़्यादा सेम टू सेम लगता है, बट दोनों के दोनों सेम नहीं है, ये दोनों ही इनके अलग-अलग मीनिंग है और अलग-अलग टर्म्स हैं। The term book keeping and accounting often considered at the same is not correct, ठीक है। तो बुक कीपिंग और ACCOUNTING को भी सेम माना जाता है, मतलब इन दोनों को बोला जाता है कि दोनों सेम ही है, बट ये दोनों सेम नहीं है। ACCOUNTING बहुत ही ज़्यादा बड़ा कॉन्सेप्ट है, बुक कीपिंग उसका एक छोटा सा पार्ट है। और ACCOUNTING और accountancy सुनने में सेम लगते हैं, लेकिन ये कहीं भी सुन, ये सेम नहीं होते हैं। The two terms are different from each other. तो बुक कीपिंग और ACCOUNTING जो ये दोनों हैं, ये दोनों ही अपने आप में अलग-अलग हैं। Accounting is wider concept, accounting एक बड़े पैमाने बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर बुक कीपिंग आता है, which includes book keeping.
Now the meaning of bookkeeping. Bookkeeping is the part of accounting being a process of recording financial transaction and events in the books of account. तो गाइस क्या होता है कि बुक कीपिंग जो है एक पार्ट है accounting का, being a process of recording. तो ये क्या करता है गाइस, ये रिकॉर्ड करता है एंड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स को एंड इवेंट को अपनी बुक्स में। दस बुक कीपिंग इन्वॉल्व। तो बुक कीपिंग में क्या क्या आता है? Firstly identifying financial transaction in event, वही सब आता है जो हमने पीछे, पीछे मतलब पढ़ा था। सबसे पहले फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और इवेंट को आइडेंटिफाई करता है, उसके बाद उसको मनी के टर्म्स में मेजर करता है, देन रिकॉर्ड करता है, मतलब कि अपना जर्नल्स, जर्नल्स प्रिपेयर करता है, देन क्लासीफाई करता है, मतलब अपने लेजर्स प्रिपेयर करता है। और गाइज ये इसी के साथ अपना कॉन्सेप्ट खत्म होता है। तो बुक कीपिंग का काम है सिर्फ लेजर तक का। दैट मीन्स कि अगर हम इस फ्लो चार्ट को देखा जाए <coughs> तो बुक कीपिंग का काम क्या है? Financial transaction and event, recording, recording के बाद क्लासिफिकेशन, दैट्स इट, ये यहाँ पे खत्म हो रहा है। तो गाइज उसके बाद accounting का क्या काम होता है? accounting यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा जाता है। तो accounting का काम इससे आगे भी शुरू होता है, समराइज करना, इंटरप्रिएट करना, एनालाइज करना और कम्युनिकेट करना इन्फॉर्मेशन को। तो accounting ये पूरा वाइडर कॉन्सेप्ट है और बुक कीपिंग सिर्फ इसके ये तीन पार्ट जो आपको दिख रहे हैं सिर्फ ये तीनों है। तो गाइज अब बुक कीपिंग की डेफिनेशन को ढंग से रीड करते हैं। Book keeping is a art, ये एक कला है रिकॉर्ड करने का, मतलब रिकॉर्ड करना अपने accounting के ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करना बुक्स में in the term of monetary aspects of the commercial and financial transaction. Book keeping is the, ये मतलब अलग अलग जितने भी थे ना अपने, तो सारे अलग अलग पर्सनस की अपनी अलग अलग थिंकिंग है इन सब सारी डेफिनेशंस को लेकर। तो आपको सारी की सारी डेफिनेशंस याद करने की जरूरत नहीं है, एक जो लास्ट में डेफिनेशन दी रहेगी वो फुल फ्लेज होती है, आप बस उसको देख लेना। तो इन सबको आपको बस मैं ऐसे एक्सप्लेन कर देती हूँ। Book keeping is an art of recording business dealing in the set of books. तो बुक कीपिंग एक आर्ट है जो कि डील करता है सेट ऑफ बुक्स में, मतलब कि जो भी अपने, अ, बुक रिकॉर्डिंग ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करता है अपनी एक बुक्स में। तो गाइज अभी यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स और दे रखी हैं आपको, उसको जस्ट रीड कर लेना और इन सब में से जो भी यूजफुल लगेगी आपको, मेरे को तो ये वाली यूजफुल लग रही है तो इसको आप अच्छे से लर्न कर लेना और अपने एग्जाम्स में आप लिख के भी आ सकते हो। The next term is accounting. Accounting is the wider concept than book keeping. It start with the book keeping. तो गाइज ये बुक कीपिंग से स्टार्ट तो होती है, वेयर, तो ये accounting अपनी कहाँ से स्टार्ट होती है? accounting अपनी वहाँ पे स्टार्ट होती है जहाँ पे बुक कीपिंग खत्म होती है। In other words book keeping is the part of accounting. तो बुक कीपिंग भी एक पार्ट है accounting का। तो गाइस अब इन दोनों के बीच में हम डिफरेंसेस को देख लेते हैं। What is the difference between the accounting and the book keeping. तो जिस तरीके से ये अपना डिफ्रेंशिएट दे रखा है ना, आपको भी अपने एग्जाम में इसी तरीके से डिफ्रेंशिएट लिख के आना है, तभी आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। अगर आप ये बेसिस नहीं लिखते हो ना और सिर्फ इतना इतना लिखते हो तो गाइज मैं मतलब अश्योर नहीं हूँ कि आपको पूरे मार्क्स मिल जाएँगे। तो क्योंकि अब आप इलेवेंथ में आ चुके हो तो आपको प्रॉपर अपना एक आंसर देना है और इस तरीके से देना है कि वो आंसर आपका कोई ढंग से इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करे, मतलब चाइल्डिश आंसर नहीं देना है आपको, एक प्रॉपर वे में रिटर्न में देना है। तो जैसे यहाँ पे स्कोप लिखा है, स्टेज लिखा है, ऑब्जेक्टिव लिखा है, नेचर लिखा है, तो ये हर चीज़ को अलग अलग, तो जब आप ऐसे लिखोगे ना आंसर तो एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है टीचर के पास जो चेक कर रहा होता है। तो इसीलिए आपको इस प्रॉपर वे में लिखना है जिस तरीके से ये दिया गया है उसको, इस वाले आंसर को तो आप अच्छे से रट डालो, ये कहीं ना कहीं एग्जाम में ज़रूर आएगा, तो इसलिए आप इसको अच्छे से रीड कर लेना।
तो guys scope, book keeping is concern with identifying financial transaction. तो क्या करता है ये, आइडेंटिफाई करता है फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन को, उसको टर्म मेजर करता है इन टर्म्स ऑफ मनी और रिकॉर्ड करता है अपने बुक्स ऑफ accounting में एंड then classify करता है। लेकिन accounting क्या करता है, accounting is concern with summarising the recorded transaction and event. तो ये क्या करता है गाइज, ये रिकॉर्ड, ये समराइज करता है जो भी हमने ये ट्रांजेक्शन को क्लासीफाई करा ना, उसके बाद ये समरी प्रिपेयर करता है, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएगा और बैलेंस शीट बनाएगा। <clears throat> Interpret them and communicate, interpret करता है और उसके बाद अपने यूजर्स को इन्फॉर्मेशन यूजर्स को वो करता है, फॉरवर्ड करता है। तो गाइज ये बेसिकली इन तीनों चीज़ों की बातें कर रहा है। The second is it is the primary stage. तो जब से स्टार्टिंग जो accounting की पूरी स्टार्टिंग स्टेज होती है ना, ये बुक कीपिंग होती है अपनी, ठीक है। तो रिकॉर्ड्स करना ट्रांजेक्शन को, ये बुक कीपिंग के अंदर आता है। It is the basis of accounting, ये एक बेस है accounting का। एंड ये सेकेंडरी प्रोसेस है accounting. It begins where book keeping end. तो अपना accounting तब स्टार्ट होता है जब अपनी बुक कीपिंग खत्म हो जाती है। ऑब्जेक्टिव क्या है गाइस इसका, the objective of the book keeping is to maintain the systematic record of the financial transaction. तो गाइस ये क्या करता है कि मेंटेन करके रखता है फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स अपनी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन का सिस्टमैटिक वे में। The objective of book keep accounting, अब ऑब्जेक्टिव क्या है accounting का, ये नेट रिजल्ट अपने आप को बना के देता है, जैसे कि net result of the operation and financial position at the end, जो कि हमें कम्युनिकेट करने, आगे कम्युनिकेट करने में हेल्प करती है जो इंटरेस्टेड पार्टीज होती हैं। अब यहाँ पे एक्सटर्नल और इंटरनल यूजर्स ही हैं जो इंटरेस्टेड, जिनको इंटरेस्ट आएगा अपना, अपनी हमारी कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन जानने में। Nature of the book, nature of the job, this is a routine job. तो गाइज ये वाला जो जॉब होता है ना अपना बुक कीपिंग का, ये डे टू डे रूटीन में डेली करना पड़ता है। बट ये वाला क्या होता है accounting वाला, this job is analytical and dynamic in nature. ये बहुत ज़्यादा एनालिटिकल होता है, बहुत ज़्यादा डायनामिक होता है। डायनामिक मतलब बहुत ही इसमें ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। बुक कीपिंग फिर भी बहुत ईजी है, बट accounting थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। It is a routine work perform by the junior staff. तो गाइज ये छोटे छोटे जो स्टाफ्स होते हैं वो जूनियर स्टाफ परफॉर्म करते हैं, लेकिन accounting जो होता है ये एक सीनियर स्टाफ परफॉर्म करता है जिसके पास एक स्पेशलाइज्ड स्किल होगी। इसके लिए दोनों के लिए ही स्किल्स की जरूरत होती है, लेकिन इसके लिए थोड़ा ज़्यादा क्वालिफिकेशन, ज़्यादा स्किल्स की जरूरत पड़ती है। Book keeping is a mechanical in nature, ये मैकेनिकल होता है, इसमें मैन, मैन वर्क ज़्यादा लगता है, लेबर वर्क ज़्यादा लगता है। दस डज not require, इतना ज़्यादा स्पेशल स्किल इसमें यूज़ नहीं होता। बट accounting जो है इसमें स्पेशल स्किल्स का यूज़ होता है, क्योंकि इसमें एबिलिटी लगती है अपने रिजल्ट को एनालाइज करने की और इंटरप्रिएट करने की। तो इसी के साथ हमारे दोनों का डिफरेंस यहाँ पे फिनिश होता है। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, that is accounting, accountancy. Accountancy is a systematic knowledge of accounting. तो गाइज accountancy जो है ना, ये इसकी नॉलेज है, मतलब accounting की जो स्टडी होती है ना उसको accountancy बोला जाता है, ठीक है। Accounting तो प्रोसेस हुआ और accountancy उसकी स्टडी हुई। It explains how to deal with the various aspects of accounting. तो गाइज accountancy हमें सिखाती है कि कैसे कैसे किस किस एस्पेक्ट के साथ हमें डील करना है accounting के साथ। ये एजुकेट करती है। इसका बेसिक मोटो क्या होता है, हमें एजुकेट करना। It educate us how to maintain the books of accounts and how to summarise the accounting information की accounting इन्फॉर्मेशन की समरी कैसे प्रिपेयर करनी है, इसको किस तरीके से कम्युनिकेट करना है यूजर्स के साथ। In other words accountancy refers to the entire body of the theory and practical of accounting. तो गाइस accountancy के अंदर थ्योरी पार्ट भी आता है और प्रैक्टिकल पार्ट भी आता है accounting का। Accounting एंड accountancy दोनों में डिफरेंस क्या है? Accountancy is a knowledge whereas accounting is the action और प्रोसेस। तो accountancy नॉलेज है, accounting वो एक्शन है और प्रोसेस है जो हम परफॉर्म करते हैं अपने बुक्स को बनाने के टाइम पे। The next is accounting process is carried out on the basis of rules. तो accounting प्रोसेस जो है वो हम किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, कैसे accounting को चलाते हैं, एक पर्टिकुलर रूल्स और बेसिस के प्रिंसिपल्स के बेसिस पर जो कि हमें फ्रेम करके देता है कौन, accountancy. तो ये सारे रूल्स कहाँ पे निश्चित करे रहते हैं, accountancy में निश्चित करे रहते हैं। Thus it may be said that accounting is a knowledge. तो इसीलिए कहा जाता है कि जो accounting है वो एक टाइप का नॉलेज है जो कि हमें accounting परफॉर्म करने की देता है। Accountancy एक नॉलेज है जो हमें accounting करना सिखाता है। And accounting is thus applicable application of accountancy. ठीक है, तो accounting, accounting क्या है कि एक नॉलेज, हमने accountancy से नॉलेज लिया और फिर हम उसे परफॉर्म करना यहाँ पे accounting एप्लीकेबल कर रहे हैं। तो गाइस होप आपको ये accounting और accountancy का दोनों का मीनिंग अच्छे से क्लियर हो गया होगा।